नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास, चैनल है संस्कृत साही तेवन संस्कृती और आप इस समय हितो बदेश हुन रहे हैं, विग्रह भाग चल रहा है जो विजीगी शूराजा हैं, जो विजे प्राप्त करना चाहते हैं जिनको संतोस नहीं है अपने राज्य से, अपनी परंपरा से, जिनको दूसरों की राज्यों के उपर आधिपत्य करना अच्छा लगता है जो युद्ध के लिए प्रस्थान करते हैं ऐसे राजाओं के संदर्व में, यहां बहुत ही महत्पून बातों की जच्छा चल रही है कहा था कि सेनिक पहले ही जाकर के, जो पैदल सेनिक हैं, वो सत्रू राज्य को विध्वन्स करें वहां के जो साधन सामगरी हैं उसको नश्ट करें आगे चलते हैं बले सू प्रमकोहस्ती नतधा अन्यो महिपते निजैर अव्यवईरेवे मातंगो अश्टा युधस्मृता अगर बल्वान शक्ति साले साधन देखा जाए तो राजा के पास सबसे बल्वान, सबसे शक्ति साले जिसको कहेंगे वो हाथी ही है यहां कहते हैं कि हाथी जैसा अन्यो महिपते न, राजा के पास दूसरा कोई साधन नहीं है क्योंकि हाथी तो अपने शरीर से ही अश्टा युध है, आठ अंगों से वो युध कर सकता है तो आप कहेंगे आठ अंग कौन कौन से हैं, तो ध्यान रखिए कि चार पैर हैं, किसी भी पैर के नीचे कोई भी आगया गया काम से आगे दो दात हैं, चार और दो छे हो गए, उन दातों में भी जो फसा वो गया, और आगे सून और पीशे पूँचतो है ही सून तो आप जानते हैं कि हाथी की सबसे शक्ति सालिय है, वो उसका प्रयोग करके कुछ भी कर लेता है लेकिन हाथी की पूँच भले पैरों तक लंबी नहीं होती है लेकिन चौकि वो मिट्टी में बैठता रहता है तो उसके पूँच के जो थोड़े से बाल हुआ करते हैं जब उनमें मिट्टी लगती है, चिपकती है बारिस में वो भींगते हैं पानी में भीगते हैं जब हाथी नहाता है फिर मिट्टी में बैठता है तो वो पूँछ ऐसी हो जाती है कि किसी को मारो तो गदा की तरह उसका प्रहा यहां कवी यह कह रहा है कि राजा के पास सबसे शक्तिसाली युद्ध का सादन जो है वो हाथी है क्योंकि हाथी अपने शरीर से ही अश्टा युद्ध है उसके आठ आठ अंग जो है वो युद्ध के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और जहां जिस लपिटे में कोई आ गया वहीं उसके प्रानत निकल जाए यह जिश्चे थे अब घातियों की बात की चलिए घोडों की बात करते हैं तो जो घोडों का बल है शक्ति है वो सेना के लिए जंगम प्राकारो यानि चलती हुई किले की दिवाल है किले की दिवाल तो एक जगे फिक्स रहती है लेकिन जिसके पास घोडों की बड़ी सेना होना उसके पास तो चलती हुई दिवाल है यह दिवाल ऐसी है कि घोड़ों पे सवार जो घोड़ों की पूरी एक दिवाल जैसी बना सकते हैं और शत्र योद्धा को परास्त करने में यह सबसे बड़ा साधन बन सकते हैं तो घुडाओं की जो शक्ती है उसका वर्णन कर रहे हैं कि वो चलती फिरती राजा के लिए दिवाल है तसमाद अश्वाधिको राजा विजयी स्थर विक रहे इसलिए जब कोई स्थर पे युद्ध होता है जब खुले मेदान में युद्ध होता है तो जिस राजा के पास अश्वबल अधिक होता है वो राजा उसमें सफलता प्राप्त किया करता है आगे जो अश्वबल है उसकी और चर्चा करते हुए कहते हैं युद्यमाना हयारूड़ा देवा नाम पि दुर्जया जब कोई योद्धा घोड़े पे सवार होकर के युद्ध करता है तो देवताओं के द्वारा भी दुर्जय हो जाता है यानि देवता भी चाहें कि उसको पराजित कर दें तो ये स्थिती जब घोड़े पे सवार योद्धा है तो देवता भी उसको पराजित नहीं कर सकते अपी दूरस्थिता ते साम वैरिनों हस्त बनती है और इनकी सबसे बड़ी विशेस्ता ये होती है कि दुस्मन इनसे कितना भी दूर हो लेकिन इनकी बिरुकुल हाथ में इस प्रकार की स्थिति होती है क्योंकि घोडों की गती, घोडों की तीवरता, घोडों की शक्ती ये सारी चीजें ऐसी हैं कि दुस्मन भागना चाहे तो भाग नहीं सकता है क्योंकि थोड़ी सी पलक जपकते तो घोड़ा आपको लेकर के दुस्मन के पास पहुंच जाता है और आप दुस्मन को परास्त कर सकते हैं अब चलिए सबको जवाबदारियां तो देनी पड़ेंगी चतुरंगिनी शेना है आपके पास तो यहां कहते हैं कि सबसे पहली जवाबदारी जो है राजा की यह होती है कि वो इस प्रकार के व्यूहू की रचना करें जिससे उसकी चतुरंगिनी सेना जो है वो सुरक्षित रहे ऐसा ना हो देखी युद्ध करते करते युद्धा वीरगती को प्राप्त हो तो ये तो सबको सौभाग्य प्रतीत होता है यानि युद्धा को भी ये सौभाग्य प्रतीत होता है और जो राजा है वो भी इस चीज का गौरब ले सकता है कि मेरे सैनिक ने इतने लोगों को मारने के बाद या इतना भैंकर युद्ध करने के बाद वीरगभी का लेकिन बिनाकारण के जब आतंकवादी बंबिस्पूट करके मार दें आप कहीं जा रहे हैं पैट्रोनिंग कर रहे हैं और उसमें मार दिया जाए तो यहाँ पे तो राजा की निस्फलता ही हुआ गरे है इसलिए यहाँ पे यह कहा है समस्त बलपालनम आपकी समस्त सेना की रक्षा करना प्रत्मम युद्ध कारिक्वम युद्ध में आपकी पहली जवाब दाली है इसके लिए आप क्या कर सकते हैं वो भी आपको बताते हैं कि जिस मार्ग से आपकी सेना जा रही है पैदल सेनिक पत्ती जो आपकी है एक सेना का टुकड़ी पैदल सेनिक जिसमें अधिक होंगे इस प्रकार से बन में से चलती हुई जाए जिससे कि अगर बन में कुछ छुपा हुआ है अगर बन में कहीं जैसे आजकल माईन बिचा दिये जाते हैं हमारे सेनिक जाते हैं, गाड़ी की गाड़ियां उर जाते हैं तो वो इन चीजों का परिक्षन करते-करते आगे चलें, जिससे कि हमारी सेना का जो बहुमूल लिस्यानिक होता है, उसके प्राण बिना कारण के ना चले गाए. देखिए, हजारों साल पहले, जिस बात को ध्यान रखने के लिए कह रहे हैं, अभी भी अगर हम उन्चीजों का ध्यान नहीं रखते हैं, तो हम बहुत बड़ी हानी उठाते हैं। सेनिकों के लिए, हमारी सेना के लिए हानिका रखो, ये जवाबदारी पत्ति को सोपनी चाहिए, पैदल सेनिक जो आगे जा रहे हैं, उनको ये जवाबदारी सोपनी चाहिए। स्वभाव सूरम अस्त्रग्यम अविरक्तम जितस्रमम प्रशिद्धक्षत्रियम प्रायम बलं स्रेष्ट यतमम विदोह। अब लिए कौन स्रेष्ट युद्धा बन सकता है। तो इसका वरणनम करते हैं स्वभाव सूरम जो स्वभाव से ही सूर्वी है। ये गुण ऐसे नहीं जो पैसे दे के खरीदे जा सकें। ये तो कह सकते हैं कि कुछ अंसतक संस्कार व्यक्ति को स्रिष्ट बना देता है। लेकिन बहुत सारी चीजों के लिए हमारे यह यह कहा गया है कि ये गुण व्यक्ति में जन्मजात होते हैं या ये गुण व्यक्ति में उसके जातीगत, उसके परंपरागत, उसके परिवार से, उसके जीन्स में पाए जाते हैं। इसलिए यहाँ स्वभाव सब्द का प्रेयोग किया है कि स्वभाव से जो सूर्वीर गणते हैं, ऐसे अस्त्रग्यम जो अस्त्र शष्त्र चलाने में बड़े माहर होते हैं, जिन्होंने इस प्रकार की प्रैक्टिस कियो, अब ये काम जो है न, ये विद्ध्या का है, ये वि छस्त्र चलाने की छंता उसमें हो सकता है वो तीभर बुद्धी हो सकता है अगर अगर शूर्वीर लेकिन ये चीजें उसको सीखनी होगा है ऑगे कहते हम विरतम विरत कातात पर यह होता है कि जिसको बहुत अधिक परिवार की मोहम आया होगी ना जिसको तो अपने जीवन से ही अधिक लगाओगा, वो युद्ध भूमी में जाके युद्ध क्या करेगा, सबसे पहले उसमें यी विरत्ती की भावना तो होनी ही चाहिए, कि देश के लिए अगर अपने प्राण निचावर करने हैं, तो मैं कर सकता हूँ, मुझे अपने प्राणों से होता है, और उसके बाद उसका घर-परिवार, ये सभी मोह के कारण और जिसमें मोह नहीं है, उसी को विरक्त कहला जाता है, तो सुभावसे सुरवीर हो, अस्ट्र सस्ट्र चलाने में हो, पारंगत हो, जो विरक्त हो, जितस्रमम, ये बहुत बड़ी बात कह origini है, कि यह व्यक्ति की मानसी किस्थिती है यह शारी किस्थिती होती ही नहीं है शारी किस्थिती का जो भी ठकान है वो सिर्प 5 Il Mainit में दूरों जाया। व्यक्ति जड़ासा बैठ जाए थोड़ा पानी पी ले तोड़ा कुछ खाले और वो तरोधाजा हो जाता लेकिन जो मानसिक ठकान होता है वो तो कई बार दिन नहीं महिनों में भी नहीं उतरता है क्योंकि व्यक्ति मन से इस प्रकार से ठकान महसूस करने लग जाता है मैं आपको एक उदाहरम देता हूँ आप इस चीच को बड़ी सरलता से समझ सकते हैं हमारे घर में कोई फंक्षन होता है मान लेजिए पुत्री का विवाह है अब पुत्री के विवाह में एक दिन के कारियों से तो कारिय पूरू नहीं हो जाता है महिनों से एक परंपरा चली करने जाना है को खरीदी जाना है किसी booking के लिए जाना है यानि इतने सारे विवाह के लिए आवश्यकार होते उन्हें व्यक्ति लगा रहे हो ता दिन रात लगा और उसके बास बारात घर पर आती है आज तो ठीक कि इस्तितियां ऐसी हो गई है कि ना तो घरवालों के पास समय है कि बरात का बहुत लंबे समय तक स्वादत करें ना बरातियों के पास इतना समय होता है तो आजकल तो समय बहुत कम हो गया है कई बार तो ऐसा होता है कि जहां संध्याकाल में बरात आती है संध्याकाल में बरा अब नेस्न रिखार का अपने प्रिवार विवाहों देखा है उनको मैनेज किया तो जब 2-3 दिन तक बारात रहा करती थी तो 2-3 दिन तक वो पुत्री का भाई हो वदू का या उसका पिता हो यह हमेशा कारेरत रहते थे लगे रहते लेकिन विदा होकर कि लड़की घर से बाहर निकली नहीं जैसे उसकी विदाई हुई वह वहां से गई नहीं कि उसके बाद उन लोगों को इतनी ठकान लगती थी कि अब कुछ नहीं करना है अब जो होगा वो कल किया जाएगा मंडब बाला के अपना मंडब निकाल ले जाए तो निकाल ले जाए मैं कुछ करने वाला नहीं हूँ सब को जादा से जादा पैसा भी देना है तो बैया दूसरा कोई हो वो दे दिला दे वो इसाब करा दे हम इससे बिलकुल निश्चिंद हो जाएं तो तातपर यह है कि महिन पे जितम विजय प्राप्त करना यह एक स्रेष्ट गुण है और जो व्यक्ति इस प्रकार के गुण को धारन करते हैं वह अच्छे योद्धा बनने के लिए योग है प्रशिद्य शक्त्रियम प्रायम अब देखिए यह जो है ना यह वह बंस वाली बात है कि रधुवन सी योद्धा होगा तो उसमें इस प्रकार की ताकत होगी यह चंद्रवन सी योद्धा होगा तो उसमें इस प्रकार की ताकत होगी यह उनमें एक यह स्वाभावे के गुणुवा करता है जो पहले का था कि स्वाभावे सूरा अब अगर आपको चैन करना है आप कैसे उसके स् प्राण निछावर करने की शक्ति हो जो विरत्त हो जिसमें मोह ना हो वो भी आपका बहुत अच्छा सेनिक हो सकता है जो ठकान मैसूस ही ना करता हो ऐसा सेनिक भी आपके लिए बढ़ाव क्योंग इसी तो हो सकता है इसी प्रकार से तो ये एक-एक गुण इस प्रकार के हैं कि अगर व्यक्तिमिन में से कोई एक गुण हो तो भी वो सेनिक बनने का अधिकारी है अरे जिसमें सारे गुण मिल जाएं उसको तो आप सेना पती बना दीजिए सेना देक्ष बना दीजिए बिना चिंदा किये हुए और इसमें जो अंतिम बात कहिए कि प्रशिद छत्री वंस का वेखती अगर हो तो ऐसे लोग स्रेश्ट सेनिक बनने का आपके बल यानि आपके सेना के स्रेश्ट साधन हो सकते हैं ध्यान दीजिएगा अगर किसी में ये सारे गुण मिल जाएं तो मैं कहता हूँ कि उसको सेना पती ही बनाना चाहिए यथा प्रभुकृतान मानान युद्यन ते भुविमानवाह ना तथा बहुविर्धत ते द्रविनई रपिभूपते बहुत ही स्रेश्ट बात कहीं जा रही है भईया कि जो राजा के लिए समर्पित होता है वो जिस प्रकार से युद्ध करता है आप कितना भी बड़ा वेतन किसी का ते करते हैं उसके आधार पे आप उस प्रकार के युद्ध की अपिक्षा नहीं रह सकते हैं देखे वेतन मिलने पे सेनिक आपके लिए युद्ध करने के लिए तयार होता है लेकिन वो अपने प्राण निशावर कर देगा वो मर जाएगा इसकी तयारी उसकी होगी नहीं होगी इसकी कोई गैरेंटी नहीं है लेकिन जिसको अपने प्रभु कृतान मानान अपने स्वामी की प्रती अत्यदिक मान होता है जिनके मन में ये होता है कि मुझे अपने स्वामी के लिए प्राण भी निशावर कर देने पड़ें तो मैं पीछे नहीं अटूँँगा आठ ऐसे लोग कि के इस प्रकार का चुर्झ कर सकते हैं रन हुँमी में बहु भिर्द यह द्रवि नहीं ही आप कितना भी धन दे करके कि सी योद्धा को कितना भी वेटन दे करके आप युदो भूँमी भेजेंगे वो योद्धा इस पकार से युद्ध नहीं करेगा दूसरी बात है हम इसको दूसरी तरीकी से भी समझ सकते हैं वह जो धन के लिए युद्ध कर रहा है वो तो ये भी संगो है ना कि आप से अधिक धन किसी ने दिया तो उसके लिए युद्ध करने लग जाएगा तो यहां ये बहुत ही ध्यान देने योग की बात है कि लालिची हो ऐसा सेनिक नहीं हो सकता है इसलिए सेना के सेनिकों को कभी भी इस चीज की अनुमति या सम्मति नहीं होती है कि वो अपना वेतनमान बढ़ाने के लिए आंदोलन करते हैं वो अपनी सुविधाओं के देख सकते हैं अगर ऐसा कुछ भी करते हैं तो उनके लिए कोड मार्शल वाली स्थिति हमेशा तयार रहती है कि बरम अल्प वलम सारम ना कुर्यान मुंड मंडलिम कुर्याद असारभंगोही सारभंगम अपिस पुड़म और एक महतुपून बात है कि देखिए आपकी जो पुद्धा हों बल्वान हों समर्पित हों ऐसी मंडली ऐसा गुरुप आपको या ऐसी जिसको आप कहते हैं यूरिंड आपको तयार करने जाहिए मुंड मंडलिम ना गुर्याद बहुत सारे मस्तक के कठे नहीं करने चाहिए ऐसा नहीं है भई हमारे पास प्रवान है छत्रपती सिवाजी बहुत बड़ी सेना इनके पास नहीं हुआ करते थे लेकिन ऐसे चुनिंदा यूद्धा होते थे जो ये कहते थे कार्यम वा साधे यम देहम वा पाते या तो अपने शरीर का परिक्त्याग करूंगा या कार्य में सफल होकर क्या हूंगा निस्वन्ता के साथ बापस आने का तो कोई कारण ही नहीं बनता है तो भया ऐसे जो समर्पित योद्धा हों चत्रपती सिवा जी के अच इस प्रकार के मराटा योद्धा हुआ करते थे इस प्रकार के समर्पित योद्धा हों तो अलपम बलम सारम तो छोटी सेना भी आपके लिए बड़ी हूपई कि मुंड मंडलीम ना कुर्याद बहुत लोगों को इकत्रित नहीं करना चाहिए कुर्याद असार भंगो ही सार भंगम पिस पुटों जब युद्ध होता है ना तो ऐसे जो डरपोक भागने वाले सेनिक होते हैं कई बार वो जब भागना सुरू करते हैं तो बलवान जो हमारे समर्पित सेनिक हैं उनका भी मनोबल तूट जाता है और भी भाग खड़े होते हैं इसलिए सेना जब युद्ध के लिए जाती है तो उस समय आपको इस चीज का चैन बहुत आवश्यक होता है देखिए पहले कहा गया था कि राजा के पास संख्या बल भी आवश्यक है राजा को दिखाना चाहिए कि उसके पास बहुत बड़ी सेना है लेकिन हाथी के ताज जैसे दिखाने के अलग और खाने के अलग होते हैं इसी प्रकार से जिनको लड़ने के लिए भेजना है देखिए आपके पास पीशे कितनी सेना खड़ी हुई है वो नहीं सामने वाले को पता है कि इनमें से भागने वाले कितने हैं उनमें से लड़ने वाले कितने हैं उनको पीछे रखा जा सकता है उनको सेना के मद्ध भाग में रखा जा सकता है लेकिन युद्ध करने के लिए जिनको जाना है उनके लिए कहा गया है कि चाहे वो छोटी सी ठुकडी हो चाहे वो एक छोटा सा यूनिट हो लेकिन वो ऐसे उपर जिनकी विश्यस्ता बताएगे ऐसे यो दाओं कि वो ठुकडी होनी चाहिए जब वो जाती है तो आपको सफ़ता दिलवाती है चलिए मैंने कहा कि ये काफी लंबा प्रसंग है आगे की चर्चागले वीडियो में करेंगे जोंग डोक्टर हरी निवास आनंद लिजिए अच्छा लगे तुमित्रों के साथ स आने माँ